समाजवाद के बारे में आपने कहा कि जो समाजवादी पार्टी है ये फेक सोशलिस हैं, नकली सोशलिस हैं, तो समाजवादी है कौन फिर उत्तर प्रदेश में, क्योंकि अर्थ शास्त्री कहते हैं कि बीजेपी जो है, वो पहले एकोनॉमिक पॉलसी में राइटिस थी, फिर वो सेंट्रिस होगे, अब वही समाजवाद बन गए हैं। पहली बात है, भारती जनता पार्टी, जनसंग के जमाने से हमारी आर्थिक सिद्धानतों की विचर्चाप सुनोंगे, तो यही रही है, कि हम देश की जनता पर भरोसा करते हैं, देश की जनता के सामरते पर भरोस की चाहिए, और हम वो नीतिया बना रहे हैं, कि उनको सबसे ज़्यादा आउसर विले, उत दूसरी बात है, हमारा मत है, गवर्मेंट है, नो बिजनेस टू बिजनेस, अब यह कहां समाजवाद के साथ बढ़ता है, यह तो समाजवाद के वह खिलाब है, सरकार का काम है, गर के लिए सोचालाई बनाओ, सरकार का काम है, गरीब को पीने का शुद्ध पानी दो, सरकार का काम है, गरीब अबर बिमार है, तो उसको इलाज की व्यवस्ता करो, सरकार का काम है, गरीब गाउं गाउं तक को रास्ते बनाओ, लोकों को जाने आने की सुविदा करो, सरकार का काम है कि हमारा देश का अग्रिकल्चर ताकत जो है विश्व के बाजान में कैसे पहुंचे इसके लिए कुछ वेवस्ता करो चोटे किसान उसको दर किनार की गया उसकी चिंदा करो और मेरी प्रांत्विक्ता यही है मुझे लोकों को घर देना है मुझे गरीबों को सावचाल तो मेरा मुझे यह समाजवाद मंजूर है क्योंकि मैं मैं समाज के लिए हूँ लेकिन मैं जो चर्चा करता हूँ नकली समाजवाद वो यह हैं यह पूरी तरह परिवारबाद हा रहे हैं लोहिया जी का परिवार कहीं नजर आता है क्या वो भी तो समाजवादी थे हैं जोर साथ काम कर रहे हैं वह भी तो समाजवादी परिवार कही नेजर आता है क्या यह समाजवादी लोग है लेकिन यह लोग देखिए पीरा परिवार मुझे एक बार किसे ने चिठी भेजी थी मैं तो भूल गए आज उन्होंने कहा कि इनके परिवार से यह सपा जो है उत्तर प् जो किसी ने किसी पदपर थे एकी फेमिली के 45 लोग और किसी और ने मुझे कहा कि उनके पूरे परिवार में 25 साल की उमर के करीब करीब सभी व्यक्ति को चुनाव लड़ने का मोका दिया गया है कि यह परिवारबाद के लिए खत्रा है इसलिए मैं कह रहा हूं तो अखिलेश और जैन दोनों कहते हैं कि परिवारबाद सिर्फ उनकी पार्टी में नहीं आपकी पार्टी में भी है राहुल गांदी भी कहते हैं कि परिवारबाद से जुड़े मतलब सेकेंड जेनेरेशन लीडर्स तो आपकी पार्टी में भी हैं बहुत बहुत फर्क है यह फर्क अच्छा सवाल पूछ आप में मैं थोड़ा विस्तार से जवाब दूँगा बुरा मत मानिये लेकिन देश की जनता को मैं जूट के सामने सत्य समझाना चाहता हूं एक परिवार से अलेक लोग जनता के बीच में जाएं एक परिवार से दो लोग जाएं तिन लोग जाएं और जनता उनको चुनाव करके भीजें वो एक राजनीती का पहलू है लेकिन दूसरा एक परिवार के लोग ही उस पार्टी के अध्यक्ष बने उस पार्टी के ट्रेज सकते हैं तो बेटा अध्यक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् दो पार्टिय मेन रही वहां, दोनों परिवार की पार्टिय आए, अभी तक उसका कोई नय नेता देखा है नहीं, आज देश में जो 18-14 साल की उमर के लोग है, उन्होंने इन पार्टियों के जितने नेकता देखे यह की परिवार के देखे यह जोनों पार्टी, पंजाब में देखिए, परिवार वाली पार्टी, आप हरियाना में देखिए, परिवार की पार्टी, उत्रपरदेश देखिए, परिवार की पार्टी, जारखंड देखिए, परिवार की पार्टी, आप तमिल लडु में जाइए, परिवार की पार्टी, ये परिवार ही पार्टी चलाता है, परिवार जो चाहें उनका भड़ा है, ये लोग तंत्र के लिए बहुत से बड़ा खत्रा है, एक पार्टी के दो लोग अगर MLA बन गए, MP बन गए, तो वो पार्टी परिवार की नहीं बनी है, और ये दोनों को फर्क समझना होगा, कोई लोग तंत्र का सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि लोग तंत्र کے मुर्भुत सिध्धानतों को ना करता है, दूसरा, जब परिवार वाधी-राजनीती चलती है, परिवार ही सर्वोपरी होता है, परिवार को भचाओ, पार्टी बचे अन बचे, परिवार को भचाओ, दे ऐसा भी होगा लेकिन वही अगला द्यक्ष बनेगा तब सबसे बड़ी केज्वेल्टी टैलेंट की होती है और सार्वजनिक जीवन में जितनी ज्यादा अधिक टैलेंट आये बहुत जरूरी है इसलिए राजनीतिक दलों का लोकतांत्री करण यह बहुत आवशक है परिवार कहीं परशुकर जगाई नहीं कहां जाएगा क्योंकि बागी मैं तो है उसके परिवार का मैं नहीं हो तो थोड़े जिन दो मेरा उप्योग होगा बाद में मुझे फैक देंगे मैं उनके काम आऊंगा तब तो चलूंगा लेकिन मैं राज्जी के लिए काम करूंगा तो मैं पॉलिटिकल फैमिली जै तो कॉंग्रेस कह रही है जानके आपने जवाल नाम नहरू के स्पीच दिये राज्य सभाव में लोक सभा में वहां पर आपने नहरू जी के स्पीच पर बहुत तवज्जो दी और यही दिखाने के लिए कि नहरू जी ने भी ऐसे काम किये हैं जि वो परिवार के उपर नहीं था पहली बाद है। और सरकारिक कॉंटिनुटी होती है। और इसलिए एक प्रधान मंत्री के ये विचार थे तब क्या स्थिती थी आज के प्रधान मंत्री के ये विचार है क्या स्थिती है और देश का ये हक बनता है अब दूसरा बार-बार हमें कहा जाता है अब नहरुजी का नाम लेते नहीं अब हम लेते हैं तो भी मुश्किल हो झाल झाल